Welcome to taste of Anjum's kitchen. Hyderabad की बहुत सारी टेस्टी रेसिपीज में से आज मैं शेयर कर रही हूँ चिकन हैदराबादी की रेसिपी। इसके लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक किलो चिकन। तो सबसे पहले हम चिकन को यहाँ पर मैरिनेट कर लेंगे। तो मैरिनेट करने के लिए सबसे पहले हम इसमें डालेंगे प्याज। दो Medium Size की प्याज थी जिसे मैंने गोल्डन फ्राई कर लिया था, ये डाल देंगे। इसके बाद इसमें डाल देंगे दो टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। नमक डाल देंगे एक टेबल स्पून या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग। दही डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने पूरा एक कटोरी दही लिया हुआ है। दही को अच्छे से बीट कर लिया है और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे। वजन में आप देखेंगे तो ये सौ ग्राम दही है। एक नींबू है जिसका आधा वाला पार्ट ही मैंने इस्तेमाल किया है नींबू का रस लेने के लिए। साथ में डालेंगे फ्रेश चॉप किया हुआ हरा धनिया। मिक्स कर देंगे इन सारी चीजों को और चिकन को आधा घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अब हम बनाएंगे स्पेशल हैदराबादी मसाला। तो इसके लिए मैंने ली है चार खड़ी लाल मिर्च, एक टेबल स्पून खड़ा धनिया, एक टेबल स्पून जीरा, आधा दालचीनी का टुकड़ा, दो चक्री फूल, आधा टेबल स्पून काली मिर्च, चार इलायची, चार लौंग और एक जावित्री का फूल लिया हुआ है। इन सारी चीज़ों को हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और इसको दरदरा सा ग्राइंड कर लेंगे। आप चाहें तो इसे हमाम दिस्ते में डाल के भी दरदरा सा कूट सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मसाले को दरदरा सा ग्राइंड कर लिया है। अब यहाँ पर मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ एक कप भर के ऑयल और इस ऑयल में हम डाल देंगे खड़े गरम मसाले, दो तेज़ पत्ते, आधा टेबल स्पून ज़ीरा और दो बड़ी इलायची। साथ में डालेंगे इसमें चार Medium Size के प्याज जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया था। प्याज को हमें इतना फ्राई करना है कि प्याज हल्की सी यहाँ पर सॉफ्ट हो जाए। जैसे ही प्याज यहाँ पर हल्की सी सॉफ्ट हो जाती है तो हम गैस के फ्लेम को कर देंगे लो और इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। दो टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर, एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा टेबल स्पून हल्दी पाउडर और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। याद रखें कि हमने नमक जो है वो चिकन को मैरिनेट करते हुए भी डाला था, तो नमक यहाँ पर आप थोड़ा सा एहतियात से डालिएगा। अब थोड़ा सा पानी डाल के मसाले को अच्छी तरीके से भून लेंगे चार से पाँच मिनट के लिए और बीच बीच में थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से पानी डालते जाएंगे। तो जैसे ही चार से पाँच मिनट बाद मसाला भुन जाता है, हम इसमें डाल देंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन और चिकन को मसाले में अच्छी तरीके से पहले मिक्स कर लेंगे। जैसे ही चिकन मसाले में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाता है, हम इसमें डाल देंगे स्पेशल हैदराबादी मसाला। तो यहाँ पर सिर्फ मैं आधा ही मसाला डालूंगी और थोड़ा सा मसाला मैं बाद में डालने के लिए बचा लूंगी। अब इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक गिलास भर के पानी। यहाँ पर चिकन भी अपना पानी छोड़ेगा तो हम इसे लिड से कवर कर देंगे दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर, ताकि चिकन जो है वो अच्छी तरीके से टेंडर हो जाए और मसाले भी अच्छी तरीके से भुन जाए।
तो करीब 10 मिनट के बाद जैसे मैं लिड ओपन करती हूँ तो आप देख सकते हैं कि इसके सरफेस पर ऑयल आ गया है और मसाला भी अच्छे तरीके से भुन गया है और चिकन भी काफ़ी अच्छे तरीके से टेंडर हो चुका है यहाँ पर। तो अब हम इसमें जो बाकी का बचा हुआ हैदराबादी मसाला है वो डाल देंगे, फ्रेश चॉप किया हुआ हरा धनिया डाल देंगे और 4 से 5 हरी मिर्च डाल देंगे यहाँ पर और सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से यहाँ पर मिक्स दे देंगे। तो ये हमारा हैदराबादी चिकन बनके हो गया है तैयार। इसकी ग्रेवी देखिए आप कितनी बढ़िया दानेदार बनके तैयार हुई है और चिकन भी काफ़ी अच्छी तरीके से टेंडर हो चुका है, हड्डी छोड़ दी है यहाँ पर चिकन ने। तो अब हम इस चिकन हैदराबादी को गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो सर्व करने के लिए आप इसे रोटी या नान के साथ सर्व करिए। ट्राई ज़रूर करिएगा इस हैदराबादी चिकन की रेसिपी को। शेयर करना मत भूलिएगा अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।